तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के स्टूडियो में हम देखने वाले सुपर लीग यानी Pakistan super league T twenty की जो मैच है, लाहौर कलंदर्स वर्सेस कराची किंग्स के बीच की, LAH vs KAR के बीच की, उसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त टीमें बनने वाली है दोस्तों, जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं या फिर आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों जीत सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी होगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है और किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों आप सबसे कि आपने अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके, और my team में जाकर पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, कुल मिला के यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कीपर्स है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में तीन ही कीपर शामिल है। उसमें सबसे पहला ऑप्शन मैंने एक ही चूज़ किया है क्योंकि सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस इन्हीं का रहा है, वो है जे क्लार्क। इसके अलावा मैं किसी और कीपर को इस टीम में शामिल नहीं करूंगा। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो मैंने इस बार तीन बैट्समैन को चूज़ किया है, जिसमें से दो को हम एक भी टीम में नहीं छोड़ सकते क्योंकि इनको छोड़ना काफ़ी ज़्यादा रिस्की साबित हो सकता है, और वो है बाबर आजम और फ़खर जमान। काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में दोस्तों, दोनों की दोनों अपनी टीम के लिए काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इन दोनों को रखना ज़रूरी है हर टीम में। इसके बाद मैंने तीसरा जो बल्लेबाज है एस खान को यहाँ पे शामिल कर लिया है, ये भी अच्छे खासा खेल रहे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आप इनको ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के हमारी अगली जो है देखना है हमें ऑलराउंडर्स के सेक्शन पे चलते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं मोहम्मद हाफिज़ को हम नहीं ले पा रहे हैं, थोड़ी क्रेडिट की दिक्कत आ रही है जिसके वजह से मोहम्मद हाफिज़ इस टीम में हम नहीं लेंगे। तो यहाँ पे हमने मोहम्मद नबी को लिया है, मोहम्मद नबी के बाद हमने डेविड विसे को भी ले लिया है, आय वसीम को भी ले लिया है, और चौथा जो ऑलराउंडर है यहाँ पे क्यू अकरम, इन्होंने भी आ, कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनको लेंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स मैंने यहाँ पे दो गेंदबाज तो ऑफकोर्स हमारे पास रहने चाहिए थे पहली टीम में, तो रहेंगे ही, शाहीन अफरीदी और रशीद खान, इन दोनों को तो हमने इस टीम में ले लिया है। इसके अलावा अगले दो टीमों में हम इनको ज़रूर चेंज करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा भी तीसरा जो गेंदबाज है जेड खान है, you know ये भी हमें आठ क्रेडिट में मिल गए हैं और काफ़ी ज़बरदस्त पिक है ये दोस्तों, काफ़ी अच्छे, मतलब ये भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है इनकी वजह से, तो इसीलिए इनको लेना ज़रूरी है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, और अच्छी टीम के लिए अच्छे कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर हम दे देते हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें कंटिन्यू पर क्लिक करनी होगी और देख सकते हैं यहाँ पे ऑफकोर्स पहली टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन डिसाइडेड है।
फ़खर जमान को कैप्टन और बाबर आजम को वाइस कैप्टन, दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों। ज़रूर आप इन दोनों को अपनी टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जे क्लार्क को कीपिंग में लिया है। इसके अलावा मेरे पास तीन बल्लेबाज है, बाबर आजम, एस खान और फ़खर आजम, फ़खर जमान। इस तरह से तीन बल्लेबाज है और काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे हैं। अगर बात करें तो मेरे पास इस बार चार ऑलराउंडर है, मोहम्मद नबी है, डेविड विसे है, आई वसीम और क्यू अकरम। इस तरह से चार ऑलराउंडर है, चारों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन चारों को लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा आपको हो सकता है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स रशीद खान तो हमारे पास रहेंगे ही दोस्तों। इसके बाद शाहीन अफरीदी और जैद खान को भी मैंने इस टीम में शामिल किया है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। सभी के सभी प्लेयर मैंने ऐसे चूज़ किए कि एक ने भी ख़राब परफॉर्मेंस नहीं किया है, तो इस टीम को ज़रूर आप कहेंगे, आप ही कहेंगे कि इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए उतारना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त और ख़तरनाक टीम बनी है। बैटिंग अच्छी है, बॉलिंग अच्छे है, ऑलराउंडर्स अच्छे हैं, कीपर अच्छे हैं, सभी के सभी प्लेयर हमारे पास अच्छे हैं। तो इसकी वजह से ये टीम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी, क्योंकि आपको ग्रैंड लीग में अच्छा प्राइस मिलता है। आपको आ, कम से कम आप आ, अच्छे रैंक पर भी आ जाते हैं तो भी आपको अच्छी अर्निंग हो सकती है, या फिर ग्रैंड लीग जीतने के भी काफ़ी चांसेस रहते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कैप्टन के बारे में। तो वो बनाया है मैंने फ़खर जमान को। जी हाँ दोस्तों, शुरुआत से ही, जी हाँ फिर से कहता हूँ, शुरुआत से ही ये काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में मुझे लग, मुझे लगता है कि पहले दो तीन मैचेस में ही इन्होंने एक सेंचुरी बना ली थी और काफ़ी ज़बरदस्त तूफानी बल्लेबाजी ये कर रहे हैं। मैच दर मैच अच्छे होते जा रहे हैं, काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे हैं, तो इनको कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है। वाइस कैप्टन बाबर आजम को भी बनाना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये भी फ़खर जमान के बाद सबसे बढ़िया प्लेयर मुझे लग रहे हैं इस लीग में। तो इसीलिए इन दोनों के साथ हमें कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए जाना है। तो दोनों के दोनों बेस्ट है। कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं, या फिर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जिता के दे सकते हैं। तो कुल मिला के पहली टीम हमारी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जे क्लार्क की जगह पे पी सॉल्ट को ले लिया है। ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है और टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं और अच्छी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप कहीं ना कहीं एक टीम में इनको शामिल कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। अगर बात करें बैटिंग की तो बैटिंग में यहाँ पर चार बल्लेबाज है मेरे पास, जैसे कि आप देख रहे हैं फ़खर जमान और बाबर आजम तो रहेंगे ही दोस्तों।
इन दोनों को छोड़ना नामुमकिन है दोस्तों। इन दोनों को छोड़ने का मतलब है कि लीग का में हार। इसके बाद दो जो और बल्लेबाज मैंने लिए हैं, के गुलाम और ए शकीब को इस टीम में मैंने शामिल कर लिया है। ये दोनों भी शफीक, माफ़ कीजिएगा, दोनों भी काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहे हैं और अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को भी ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन रही है दोस्तों। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पे मैंने डेविड विसे को छोड़ा है दोस्तों, क्योंकि डेविड विसे का थोड़ा यहाँ पे इन तीनों के मुकाबले परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन अच्छा है, इसीलिए पिछले टीम में लिया था हमने। लेकिन क्रेडिट की भी दिक्कत आ रही थी, जिसकी वजह से हमें एक कम पॉइंट का बंदा लेना ही पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने मोहम्मद हाफिज़ को ले लिया है, पिछले टीम में हमारे पास ये नहीं थे, मोहम्मद नबी को वापस लिया और आय वासिम को भी ले लिया। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर है इस बार, क्योंकि ऑलरेडी मैं चार बल्लेबाज ले चुका हूँ, चारों के चारों बेस्ट थे, इसलिए उनको लेना ज़रूरी था। गेंदबाजी पर चलते तो गेंदबाजी में भी मेरे पास इस बार शाहीन अफरीदी नहीं रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, शाहीन अफरीदी के आप देख रहे हैं नौ क्रेडिट में वो मिल रहे हैं और इसकी वजह से हमें हमारी टीम अच्छे से नहीं बैठती रही थी और, और भी गेंदबाजों को मुझे ट्राई करना था, जैसे कि रशीद खान तो लिया ही है, यू आसिफ को पिछले टीम में नहीं ले पाए थे और हसद रऊफ, जी हाँ दोस्तों, इनको भी लेना ज़रूरी है। ये भी काफ़ी ज़बरदस्त वो गेंदबाज है और अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें भी मिल रही है और काफ़ी अच्छे हैं, तो ज़रूर आप इनको भी ले सकते हैं। तो इस वजह से काफ़ी ज़बरदस्त हमारी टीम बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और ज़बरदस्त कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें सिलेक्ट कर लेने। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बाबर आजम को मैंने पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन ये प्लेयर ऐसे, ये बंदा ऐसा है कि इन्हें कैप्टन भी बनाना ज़रूरी है। कहीं ना कहीं एक टीम में इनको ज़रूर आप कैप्टन बना सकते हैं। तो इस टीम में मैं उनको कैप्टन बना रहा हूँ और आय वासिम के साथ जा रहा हूँ वाइस कैप्टन के लिए। इनका भी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है। टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में पी सॉल्ट है मेरे पास, इसके अलावा कोई और कीपर ले ही नहीं सकते हम, क्योंकि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है। इसके बाद मेरे पास चार बैट्समैन है, चार बंदे बैटिंग में, आ, बाबर आजम को, के गुलाम को, एफ जमान मतलब फ़खर जमान को लिया है और ए शफीक को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार बैट्समैन है, चारों के चारों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनको लेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो मैंने इस बार डेविड विसे को छोड़ दिया है। अगर बात करें तो मेरे पास अभी मोहम्मद हाफिज़ है, मोहम्मद नबी है, आय वसीम है, तीनों की तीनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है। ज़रूर आप इन तीनों को भी टीम में शामिल करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो इस बार यू आसिफ, रशीद खान और असद राउफ को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। शाहीन अफरीदी की क्रेडिट थोड़ी ज़्यादा है तो इस वजह से हम इनको नहीं ले पाए। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है। इस टीम को फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ग्रैंड लीग में जीतना है तो ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को लगाना ज़रूरी है। पिछली टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए लगाना ज़रूरी है क्योंकि काफ़ी खतरनाक टीम बनी है।
जिसकी वजह से आप इस टीम से भी ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए भी आपको ऑफकोर्स यूज़ कर सकते हैं, कोई रिस्की प्लेयर यहाँ पे मैंने शामिल नहीं किया है, जिसकी वजह से ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेस्ट टीम है। तो आप अगर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग या फिर ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, और अगर आप स्मॉल लीग जीतना चाहते हैं तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप दोनों में भी जीत हासिल करना चाहते हैं तो दोनों के लिए भी ये टीम काफ़ी बेहतर है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो बाबर आजम को पिछले टीम में हम वाइस कैप्टन बना पाए थे, लेकिन इस टीम में मैं उनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा क्योंकि ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। फ़खर ज़मान भी अच्छे हैं और ये भी काफ़ी बढ़िया है, तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है दोस्तों। एक एक लीग में आप ज़रूर इस तरह से कर लीजिएगा। आई वसीम को वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है ये भी और अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा कर से कर रहे हैं और साथ ही साथ कंसिस्टेंसी थोड़ी ज़्यादा है मोहम्मद नबी, मोहम्मद हाफिज़ से, तो इसीलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम हमको देखनी है हमने किस तरह से बनाई। तो इसको अगर तीसरी टीम के पर क्लिक करें तो यहाँ पे मैंने काफ़ी जब ज़बरदस्त डिसीजन लिया है, देख सकते हैं आर नज़ीर को इस टीम में शामिल कर लिया है। पी सॉल्ट और जे क्लार्क को ऑलरेडी हम एक एक टीम में ले चुके हैं, तो आर नज़ीर को लेंगे तो हमें डबल फ़ायदा होगा। उसके बारे में आगे हम बात करेंगे, लेकिन आगे चलते हैं बैटिंग पर। तो बैटिंग में मैंने इस बार बाबर आजम, फ़खर ज़मान, एस खान को भी यहाँ पे वापस ले लिया है और इसके अलावा चौथे जो है एच ब्रोक को यहाँ पे शामिल कर लिया है। इनको भी कम से कम एक टीम में हम ज़रूर शामिल कर सकते हैं। इनका भी परफॉर्मेंस इतना बुरा नहीं है जितना कि हमें लग रहा है, क्योंकि तीन चार ही मैचेस खेले और तीन चार मैचेस में इन्होंने अभी तक अच्छे खासे पॉइंट दे दिए। तो एक जगह पे ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के अभी तक सारे और जो ऑप्शन है हमारे पास सभी को हमने चेक कर लिया है। अगर ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मोहम्मद हफीज़ को लिया है, फिर से मोहम्मद नबी को भी ले लिया है और आई वासिम को भी यहाँ पे वापस लिया है। तो इस तरह से इसके अलावा कोई ज़्यादा ऑप्शन है नहीं आपके पास। क्यू अक्रम है तो हमने ऑलरेडी फर्स्ट टीम में इनको ट्राई कर लिया है, तो इस तरह से ये तीन ऑलराउंडर भी बेस्ट है। इसके बाद गेंदबाजी पे चलते तो ऑफकोर्स मैंने फिर से यहाँ पे शाहीन आफरीदी और रशीद खान को एक साथ में ले लिया है, क्योंकि इनको भी ज़्यादा दूर रखना थोड़ा मुश्किल है, तो ले सकते हैं आप इस तरह से। और क्रिस जॉर्डन को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे और इनको डेथ ओवर स्पेशलिस्ट भी कहा जाता, तो इनको भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन देखने हैं तो इसके लिए कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ शाहीन आफरीदी को, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है। वही वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ रशीद खान को। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि दोनों के दोनों बेस्ट है। इस टीम को प्रीव्यू कर लेते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने आर नज़ीर को ले लिया है। ये हमारा दुर्ग का इक्का भी साबित हो सकते हैं, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो हमें सोने पे सुहागा होगा, क्योंकि हमने इनको लिया है। मैंने जैसे कि आपको बताया था कि इनको लेने के दो तीन फ़ायदे हुए हैं। सबसे पहली बात तो अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो सिर्फ छः परसेंट लोगों ने इनको यूज लिया है, जिसमें हम भी है। और अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, छः परसेंट लोगों को ही फ़ायदा होने वाला है, बाकी नाइन्टी फोर परसेंट लोगों को इसका फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो इसलिए इनको एक टीम में लेना ज़रूरी था। उसके बाद बाबर आजम, फ़खर जमान, एस खान, एच ब्रुक, ये बात चार हमारे पास बल्लेबाज है। इसके बाद तीन ऑलराउंडर है, मोहम्मद हफीज़, मोहम्मद नबी, आय वसीम। उसके बाद हमारे पास तीन गेंदबाज है, क्रिस जॉर्डन, रशीद खान और शाहीन अफरीदी। तो यहाँ पे ये सब प्लेयर बैठे, मतलब इस टीम में हमें मिले हैं आर नज़ीर की वजह से, क्योंकि ये आठ क्रेडिट में हमें मिले और उनकी वजह से हमारे पे कम से कम आधा या फिर एक क्रेडिट हमारा बच गया है, जिसकी वजह से रशीद खान और शाहीन अफरीदी दोनों इस टीम में आ गए। तो ये भी एक फ़ायदा है दोस्तों। और एच ब्रुक को भी हमने लिया है इस टीम में, ये भी अच्छे खासे है दोस्तों, तो ज़रूर आप इनको भी ले सकते हैं। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ही ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की टीम ज़रूर कहूँगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने नज़ीर को लिया है और एच ब्रुक को लिया है, जो कि अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस अच्छा ज़रूर कहूँगा मैं, लेकिन आपके हिसाब से इस ये ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं होगा, तो इसीलिए थोड़ी रिस्की टीम है। अगर आप चाहे तो ज़रूर स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा 99% इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, या फिर आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी ज़बरदस्त मैंने चूज़ किया है। अगर ये आपको दो दो विकेट्स भी लेके दे देते हैं तो भी आप इस ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, शाहीन अफरीदी को कप्तान बनाया है मैंने और वाइस कैप्टन रशीद खान को बनाया। आप उल्टा भी कर सकते हैं, रशीद खान को कैप्टन भी बना सकते हैं और शाहीन अफरीदी को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा क्योंकि मेरी ये आखिरी टीम है। और अगर आप इससे भी ज़्यादा टीम लगाते हैं, मल्टीपल्स टीम लगाते हैं, तो शाहीन अफरीदी की जगह पे रशीद खान को कैप्टन बनाएगा दूसरी टीम में और रशीद खान की जगह पे शाहीन अफरीदी को वाइस कैप्टन बनाएगा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन है दोस्तों, तो आप इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी ज़बरदस्त और ख़तरनाक बन चुकी है। जो मैं इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने को कहूँगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करने को नहीं कहूँगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इस टीम को वेस्ट मत कीजिएगा। कुल मिला के काफ़ी खतरनाक और अच्छी टीम बन चुकी है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर वैसे तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ चेंजेस लगते हैं करना चाहिए तो कर सकते हैं। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर आपको लगता है मैंने सही नहीं बनाया तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इसकी ज़रूरत पड़ने वाली। तो आई होप आपको मेरा ये, मेरी ये तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, ताकि इसी तरह के अच्छे वीडियो दूसरों को भी मिले। साथ ही साथ दोस्तों अगर चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचा करे। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।